कि उन्नीस सौ इकतीस में ग्वाला जाति के परसेंटेज था चार पॉइंट समथिंग। 2022 की जनगणना हुई है उसमें वो चौदह पॉइंट समथिंग है। इतना कैसे बढ़ोतरी उनमें हो गई?
भुइयां को अलग कर दिया।
अलग किया बात सही। हम तो दो बाकी कोड एक होना चाहिए था, लिख करके भी दिया माननीय मुख्यमंत्री जी को, याद दिलाया उनको कि हम जब मंत्री थे वेलफेयर तो आपको सजेशन दिया था, तो आपने कहा था कि भुइयां मुसहर दोनों एक है, तो आज ऐसा क्यों हुआ है?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। जातीय गणना के आंकड़ा सामने आने के बाद से बिहार में लगातार राजनीतिक दलों का बयान आ रहा है। सब लोग अपने अपने हिसाब से इस पर सवाल उठा रहे हैं। तो वहीं jitan ram manjhi जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जिस तरीके से यादव के जनसंख्या के रेशियो में बढ़ोतरी हुई है उसमें कहीं से भी कोई सच्चाई नहीं है। आखिर चौदह परसेंट पर कैसे पहुंच गए? वहीं उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि आखिर भुइयां और मुसहर को अलग क्यों किया गया है, यानी कि भुइयां और मांझी की गिनती अलग-अलग क्यों की गई है, जबकि तीनों एक ही हैं, चाहे वो मांझी हो या मुसहर हो या भुइयां हो, तीनों एक ही जाति में आते हैं, जबकि इन लोगों को अलग-अलग बताया गया है, यानी कि हम लोग की संख्या को कम दिखाने के लिए उसको बांट दिया गया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये जो है एक साजिश के तहत एक जात यानी जादव, जिस तरीके से जादव में कई जातों को मिलाकर, चाहे वो बात अहिर का हो या फिर गवाला का हो, इस तरीके से जो भी उपजातियां हैं उसको मिलाकर एक साथ किया गया है, तो ये कहीं से भी ठीक नहीं है। आखिर चौदह परसेंट कैसे आबादी पहुंच गया यादवों को? जरा सुनिए jitan ram manjhi क्या कुछ बोल रहे हैं।
गणना की विसंगतियों पर बात करते हुए अन्य बातों के अलावा ये भी कहा है कि उन्नीस सौ इकतीस में ग्वाला जाति के परसेंटेज था चार पॉइंट समथिंग और आज जब 2022 की जनगणना हुई है उसमें वो चौदह पॉइंट समथिंग है। इतना कैसे बढ़ोतरी उनमें हो गई और दूसरे जातों की जनसंख्या में कमी क्यों हुई है?
हम्म, तो आपको क्या लगता है इसमें क्या सब कास्ट को भी एक जगह मिला दिया गया?
हाँ,
उन उनमें कितना सब कास्ट है यादव में?
उसमें करीब लगता है आठ नौ दस जातियाँ मिलाया हुआ है, सब एक साथ मिला के किया गया
सब एक साथ मिला दिया गया है।
और आपके भू, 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 भुइयां को अलग कर दिया।
है, अलग किया बात सही। हम तो दो बाकी कोड एक होना चाहिए था, लिख करके भी दिया माननीय मुख्यमंत्री जी को, याद दिलाया उनको और ये भी बताया कि छात्रवृत्ति पहले मुसहर के नाम से आती थी, मुसहर यहाँ लिखे नहीं जाते थे, लौट जाती थी। आप ही ने कृपा करके हम जब मंत्री थे वेलफेयर तो आपको सजेशन दिया था, तो आपने कहा था कि भुइयां मुसहर दोनों एक है, तो आज ऐसा क्यों हुआ है? तो इस पर थोड़ा वो रंज हो गए। उन्होंने कहा कि भाई एक ही बात बार बार क्यों कर रहे हैं इसको अब छोड़िए ना वो अब,
यादव को अलग करना चाहिए।
नया जो सर्वे आया है इसको लेकर मंत्रिमंडल में कुछ बदलाव होना चाहिए क्या?
अब, अब अभी तो कहा ना भाई कि बदलाव तो होना ही चाहिए जनसंख्या के आलोक में।
तो अभी आपने jitan ram manjhi को सुना है, वो साफ तौर पर कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हम लोगों को कम बताया गया है, दिखाया गया है। आखिर सब कोई जानता है कि मांझी मुसहर भुइयां एक ही हैं, तो फिर अलग-अलग कैसे हो जाएंगे। तो दूसरी तरफ यादव को अधिक बताया गया है ताकि समाज में जो एक मैसेज दिया जाए, यानी कि आप समझिए jitan ram manjhi के जो कहने का लबो लबाब है वो साफ तौर पर है कि ये राजनीतिक भावना पर आधारित जो है जातीय गणना के आंकड़े जारी किए गए हैं। जैसा कि jitan ram manjhi ने कहा है, आपने खुद सुना है। आप अपनी राय क्या रखते हैं jitan ram manjhi के इस बयान के बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।